हेलो दोस्तो हिंदी लुकप में आप सभी का स्वागत है दोस्तो क्या आपके दांत पर ठंडा या गरम लगता है या आप जब पानी पीते हैं तो क्या आपके दांतों में दर्द या जुन जुना हट होती है या आप कुछ खटा या मिठा कहते हैं तो आपके दांत में दर्द होता है या जंजना हट होने लगती है तो ये सारे लक्षन होते हैं कि आपके दांत बहुत sensitive हो गए हैं दांत जब आपके sensitive हो जाते हैं तब थंडा गरम से दांतों पर लगने लगता है इसके इलावा कुछ लोगों को खटा या मीठा खाने पर दांतों में दर्द की समस्या होती है जिसे हम सामाने भर्षा में ठंडा या गरम दांत पर लगना बोल देते हैं जिसका सबसे बड़ा कारण होता है कि आपके दांत पर एक सुरक्षात्मक परत पाई जाती है जिसे इनेमल कहा जाता है यदि किसी कारण से दान्त को सुरक्षा देने वाली इनेमल परत उतर जाए तो आपके दान्त सेंसिटिव हो जाते हैं और आपके दान्तों पर ठंडा गराम खटा मिठा, खाने या पीने पर दर्द या जुन-जुना हट की समस्या होने लगती है दान्त की सुरक्षा परत इनेमल के उतरने के कई कारण हो सकते हैं जैसे दान्तों में साडन होना, कीडे लगना, दान्तों या मसूडों से जुड़ा कोई रोग होना, दान्त सफेद करवाने के लिए बार बार दान्तों को खिसवाना, खटे फल फ्रूट का अधिक सेवन करना जरूरत से जादा बरश करना या जोड लगाकर बरश करना, दान्तों को आपस में रगड़ना या किट-किटाना, ये वो करण होते हैं जिनसे आपके दान्तों की सुरक्षाद वर परत इनेमल को नुकसान पहुunchता है और आपके दान्त सैंसिटिव हो जाते हैं जिसके करण ठंडा गरम खटा मीठा खाने या पीने पर आपके दांतों पर दर्द और जुनजुनाट की समस्य हो जाती है दांत की सैंसिटिविटी कम करने के लिए या दूर करने के लिए या आपको ठंडा गरम दांतों पर लगता है तो इस समस्या को दूर करने के लिए आप कुछ घरे लूप पाई अपना सकते हैं दान्त यदि सैंसिटिव हैं तो सैंसिटिविटी को खतम करने के लिए आयरवेद में एक उपाय होता है और वो ये है कि आपको सुबह और शाम को मुँ में दो या तीन चमच नारियल का तेल डालना है कुछ देर इस तेल को मुँ में रखने के बाद फैंक देना है इससे दान्तों पर ठंडा गरम सेक लगने की समस्या दूर होगी और मुँ या मसूडों दान्तों के रोग भी दूर होंगे दोस्तों दान्तों पर ठंडा गरम या खटा मीठा लगने को कम करने के लिए आपको सुबह दोपहर और रात को सोने से बहले कुछ अमरूद के पत्ते चबाने की सला दी जाती है अमरूद के पत्तों में ऐसे गुन पाए जाते हैं जो कि आपके दान्तों मसूडों की समस्या को दूर करते हैं और दान्तों पर ठंडा गरम या खटा मीठा लगने की समस्या को भी दूर करने में मदद करते हैं दोस्तों रोजवाना सुभे और शाम को एक लेसुन की पाली कुछ देर चबाने से भी आपकी दांतों की सेंसिटिविटी की समस्या दूर होती है और ऐसा रिसर्च में कहा गया है कि ऐसा करने पर लेसुन यदि आप चबाते हैं तो आपके मुग के रोग भी काफी हद तक दूर होने लगते हैं नमक के पानी के गरारे करना भी दांतों के लिए बहुत अच्छा होता है इसे दांतों मसूडों के रोग दूर होते हैं और यदि आपको ठंडा गरम ज़ादा लगता है तो वो समस्या भी दूर होने लगती है सर्च में ऐसा पाया गया है कि हल्दी का यदि आप इस्तेमाल करते हैं मुग के रख रखाव के लिए तो ऐसे में आपके मसूडों और दांतों के रोग दूर होते हैं और दांतों पर ठंडा गरम खटा मिठा लगने की जो समस्या है वो भी जड़ से खतम हो सकती है बस आपको हल्दी की पानी के साथ मिलाकर पेस्ट तियार करनी है और इंगली के साहिता से अपने मसूडों और दांतों की हल्के हाथों से हल्दी की पेस्ट लगाकर मसाज या मालिश करनी होती है ऐसा करने से मुउ या मसूडो दान्तों के रोक जो हैं दूर होँगे और आपकी टीद की सेंसिटिविटी की समस्या है वो भी दूर होगी दोस्तो आपको यदि मुउ में ठंडा गरम या खटा मिठा लगने की समस्या हो तो डॉक्टर ऐसे में आपको डॉक्टर ऐसे टूथ पेस्ट इस्तिमाल करने की सला देते हैं जिन में फ्लोराइड पाया जाता हो फ्लोराइड यूग टूथ पेस्ट का इस्तिमाल करने से आपके दांतों की सडन की समस्या केड़े लगने की समस्या दूर होती है और दान्तों की sensitivity कम होती है जिससे आपको ठंडा गरम या कटा मिठा खाने पर दान्तों में दर्द या जनजना हट की समस्या नहीं होती इसके लिए आप डॉक्टर से पूछ कर कोई अच्छी toothpaste का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे की सैंसोडाइन या ऐसे toothpaste जो की sensitive दान्तों के लिए बनाई गई हो रोचाना सुबह शाम को देहीं का सेवन करने से भी दान्तों की सड़न और दान्तों से संबंदी दूसरी समस्या दूर होती हैं जिसमें की दान्तों पर ठंडा गरम लगने की समस्या भी शामिल है दोस्तों प्याज से भी दान्तों पर ठंडा गरम या खटा मिठा लगने की समस्या को दूर किया जा सकता है इसके लिए आपको सुबह शाम या दोपहर में प्याज को अच्छी तरह मूँ में रखकर चबाना होता है दूसरा उपाई ये है कि जहां आपके दान्तों पर ठंडा गरम अधिक रखता है उस जगापर प्याज की एक पतली स्लाइस को कुछ देर के लिए रखें ऐसा करने से भी आपको दान्तों की सेंसिटिवेट की अधिक होने की समस्या से आराम मिल सकता है दोस्तों लोंग के तेल में दान्तों की हर समस्या को दूर करने वाले गुन पाये जाते है ऐसे में आपको अपनी दान्तों की ठंडा गरम लगने की समस्या से भी जल्दी मुक्ती मिल सकती है इस उपाई को करने के लिए आपको एक बड़े चमच नारियल के तेल में 6 बुंदे लोंग का तेल मिलाना है इन तेलों के मिश्रन को आपको मुँ में कुछ देर के लिए रखना है 10 या 15 मिनट के लिए और फिर थूप देना है इसा करने से आपको दांतों पे ठंडा गरम लगना पानी लगना या खटा मिटा लगना की समस्या से मुक्ती मिल जाएगी तो दोस्तों ये वो उपाई थे जिनें इस्तेमाल करके आप अपने दांतों की सैंसिटिविटी को कम कर सकते हैं या जड़ से खतम कर सकते हैं आपके मन में यादी कोई प्रशन हो तो हमसे जरूर पूछें तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सबस्क्राइब करें, अपना ख्यार रखें, धन्यावाद